Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। प्याज किन किन बीमारियों में फ़ायदेमंद? जी हाँ, आज का वीडियो बहुत ही खास है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, प्याज जिसको हम कांदा, लाल प्याज या सफ़ेद प्याज के नाम से जानते हैं, इसका इस्तेमाल भोजन को स्वादिष्ट तथा सुपाच्य बनाने के लिए तो किया ही जाता है, वहीं इसका इस्तेमाल औषधीय प्रयोजनों में भी किया जाता रहा है। तो आइए जानते हैं कि प्याज किन किन बीमारियों में अत्यंत फायदेमंद मानी जाती है। दोस्तों, यदि आप डायबिटीज़ अथवा मधुमेह की बीमारी से पीड़ित हैं तो प्याज आपके लिए रामबाण औषधि की तरह कार्य कर सकती है। प्याज में क्रोमियम पाया जाता है जो कि रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित रखने में मदद करता रहता है और हमारी मांसपेशियों और शरीर की कोशिकाओं को धीरे धीरे ग्लूकोज देता है। दोस्तों, डायबिटीज़ की सबसे बड़ी समस्या यह होती है कि रक्त शर्करा का स्तर ठीक नहीं रहता, इसलिए प्याज खाने से आपके रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित रहने में मदद मिल सकती है, जो कि डायबिटीज़ के रोगियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। इसीलिए डॉक्टर डायबिटीज़ के पेशेंट को कच्चा प्याज खाने की सलाह अवश्य देते हैं। दोस्तों, प्याज के नियमित सेवन से हृदय रोगों के खतरे को भी कम किया जा सकता है। प्याज में क्वारसेंटिन नामक तत्व पाया जाता है जिसमें हृदय रोगों से लड़ने की क्षमता होती है। यह एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी दोनों गुण प्रदान करता है, जो कि हृदय को स्वस्थ रखने में मदद करता है। प्याज शरीर में रक्त को जमने से रोकने का काम भी करता है, इसलिए तो प्याज को ब्लड थिनर भी कहा जा सकता है। दोस्तों, प्याज लाल रक्त कोशिकाओं को एक जगह इकट्ठा होकर जमने से रोकता है, जिसके कारण धमनियां ब्लॉक हो सकती हैं। धमनियों के ब्लॉक होने और रक्त के थक्कों के कारण हृदय विकार या हृदय रोग हो सकता है। इसलिए यदि प्याज का आप नियमित रूप से इस्तेमाल करते हैं तो आपको हृदय रोग होने की संभावना कम होती जाती है। दोस्तों, यदि किसी को एनीमिया की समस्या है, यानी कि खून की कमी रहती है, तो ये समझ लीजिए कि आयरन की कमी के कारण एनीमिया जैसी गंभीर बीमारी पनप जाती है, जो कभी-कभी घातक रूप भी ले सकती है। प्याज एनीमिया के इलाज में काफ़ी मददगार साबित हो सकता है, क्योंकि प्याज में लोहा और फॉलेट पाया जाता है। फॉलेट एक फाइटोकेमिकल माना जाता है जो लोहे को अपनी पूरी क्षमता में अवशोषित करने में मदद करता है। एनीमिया के इलाज के लिए गुड़ और पानी के साथ प्याज खाने से अत्यंत लाभ प्राप्त होता है, क्योंकि यह शरीर में लोहा जैसे खनिज को बढ़ाकर लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन में भी मदद करता है।
दोस्तों, यदि आपको एनीमिया की शिकायत है तो प्याज का सेवन रामबाण माना जा सकता है। दोस्तों, यदि आपको गठिया या जोड़ों के दर्द की शिकायत है तो प्याज अत्यंत लाभदायक मानी जा सकती है। करना सिर्फ आपको इतना है कि प्याज का रस और सरसों के तेल को बराबर मात्रा में मिलाकर गठिया या जोड़ों के दर्द वाले स्थान पर लगातार मालिश करनी है। धीरे धीरे आप पाएंगे कि गठिया का दर्द और जोड़ों के दर्द में आपको आराम मिलने लगा है। दोस्तों, यदि आप कच्ची प्याज खाने के शौकीन हैं तो ये समझ लीजिए कि प्याज खाने से गर्मियों में लू नहीं लग सकती। अगर किसी भी कारणवश लू लग भी जाए तो प्याज का रस पीने से या उसको पैरों के तलवे पर मलने से तत्काल अवस्था से राहत प्राप्त हो जाती है। दोस्तों, यदि आप बालों की समस्या से परेशान हैं, यानी कि आपके बाल असमय पक रहे हैं, टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं या आपके बालों में डैंड्रफ हो गया है, तो करना आपको सिर्फ इतना है कि नारियल का तेल और प्याज के रस को बराबर मात्रा में मिलाकर रुई की सहायता से हफ्ते में 2 बार बालों में अवश्य लगाना है। आप धीरे धीरे देखेंगे कि जल्द ही आपके बाल पकने बंद हो गए हैं और बाल टूटकर झड़ने भी बंद हो जा रहे हैं। साथ ही साथ डैंड्रफ से भी आपको छुटकारा मिलता जा रहा है। दोस्तों, यदि किसी को कब्ज अथवा गैस की समस्या रहती है तो आप प्याज का सेवन अवश्य करें, क्योंकि प्याज में मौजूद फाइबर पेट को साफ रखने में मदद करता है, साथ ही साथ गैस की समस्या से निजात प्रदान करता है। आपको कब्ज की समस्या में राहत मिलती जाती है। दोस्तों, यदि कान में किसी भी प्रकार का दर्द है और राहत नहीं मिल रही है तो करना आपको सिर्फ इतना है कि प्याज के रस की कुछ बूंदें रुई की सहायता से कान में डाल लें। आप देखेंगे कि आपको कान में दर्द से आराम मिलने लगा है।
दोस्तों, यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि प्याज को प्राकृतिक गुणों का भंडार माना जाता है, इसलिए इसका प्रयोग प्राकृतिक औषधि के रूप में ही किया जाना चाहिए। आशा करती हूँ कि आज की यह सभी जानकारियाँ आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।